अबें दोस्तों मैं हूं दोक्र परम जीट आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन हम देख लेते हैं पहले बहुत जो है वाज जा रहा है या नहीं अवाजे सई आरी है या नहीं हम ने अपना आज के लाइव का टॉपिक चेंज किया है लाइव यह ने अज़ के आपने लाइव देखा होगा हमारे स्टोरीज पे कल हम गुर्दवारे में थे और आज हम यहां है दूप समर शुरू हो गया है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है समर में इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे डिसकस करेंगे और मैंने सोचा कि मिमारियों के बारे में और प्रॉब्लम्स के बारे में बात करने से पहले से बहतर है हम डायेट के बारे में बात करें कि क्या इंपोर्टन्ट है कैसे उसको टैकल करें क्योंकि उसके लिए बने वीडियो बना दिया थोड़ी दिर पहले वीडियो आया है समर हीट इलनिस का कि गर्मी से आपको क्या क्या प्रॉबलम होती है आज भी मेरा भी पूरा सरदर्द हो रहा था कल भी आज भी जैट वस्ट बिकॉस डिहाइडरेशन में ली हम एक खुद का ख्याल रखने से थोड़े कतरा जाते हैं यह बहुत होता है सब के साथ होता है यह आप अकेले नहीं है हम भी इसी इसी क्या बोलते हैं इसी प्रॉबलम के शिकार है कि हो जाता है काम में बिजी हो जाते है काम में हो जाता है इस वजये से धिककड होती है थाइंक्यू Sandeep जी दाडी अच्छी है बोल रहा है आप यह विखें की लिए दाडी सेथिये बाकी तो आ summer समर में क्या खाएं क्या ना खाएं यह question है और यह हमारा seminar है सबसे पहली चीज आपको देखना honest olur में बदल क्या जाता है बाहर कर Τंपरेचर बदल जाता है समर में धूब द्यूब बडेगी समर में आपको प्यास ज्याधा लगेगी प्यास के साथ-साथ आपकी जो है वा हीट radiate करेगी ट्रीट करेगी या इतनी गर्मी में परस्पिरेट करेगी पसीना निकलेगा और पाणी की mem जादा होगी पहली पहली बात आपकी बॉड़ी गर्मी जardonा स्यंहीं गर्मी जादा प्रेना करेगी तो खाना जो ह tar Petail होगा फरहले आप बेसिक समझें करेंद के जो कम बर्ण मतलब जो नॉर्मल थंड में क्या होता है शरीर गर्मी पैदा करने के लिए इनर्जी जयादा प्रोड्यूस करता है Metabolism बढ़ा देता है कि गर्मी ज़ादा हो शरीर में ताकि आप ठंड में सर्वाइब कर सके इस में metabolism slow हो जाता है metabolism slow हो जाता है ताकि आपकी body में क्या अंदर से heat ना पैदा हो already बाहर से गरम से आपकी body गरम हो रही है इस वज़े से तो आप अगर heavy खाना खाऊगे गर्मी में तो problem हो जाएगी इसलिए लोग कहते हैं कि ठंड में body बनाना असान होता है ने तो घरमी में जल्दी मोटे हो जाते है exactly बिल्कुल जल्दी मोटे हो जाते है उसके कारण है यही सारा हमने आज बात करना है कि पहली तो हम आपको यह बताने से पहले क्या खाओ यह हम बताते हैं क्या ना खाओ summer में ऐसी चार खतरनाक mistakes जो आप करते हैं मैं करता हूं सब करते हैं बहुत common है जो नहीं करनी चाहिए उसके बारे में पहले तरह सी बात चीथ फिर उसके बाद बताता हो क्या खाए number one mistake जो है वो होता है जो लोग बहुत जादा health conscious होने के चक्कर में healthy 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 के चक्कर में जो खान देखे ये बात नहीं बतारा हो कि junk food खाना burger खाना obviously यह तो सबको पता है कि junk food खाना गलत है burger खाना गलत है गलत मतलब बहुत रोजी रोज तला हुआ खाना रोज रोज यह खाना obvious बात है junk food कहेंगे तो मोटे होई जाएंगे लेकिन जो लोग एक्चुल हेल्दी रहना चाहते भी हैं, जो लोग समर में पतले होना चाहते हैं, उस effort में वो क्या गलती कर रहे हैं, बाद तो फिर यह आती है, तो effort में गलती है कि अगर आप समर में salad जादा खा रहे हो, तो उसमें जो गलती हो जाती है, वो उसमें added sauces की हो जाती है, mayonnaise की हो जाती है, coleslaw की हो जाती है, coleslaw वाले sandwich खा रहे हो, चाहे brown bread वाले sandwich खा रहे हो, लेकिन उसमें coleslaw डाला है, coleslaw, mayonnaise, fat-based dressings, आप खा रहे हो सब्वे के burger, सब्वे के salad, सब्वे के salad में आपने sausage पूरी भर के डाली, तो कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि आप आपके अंदर इतना fat-based high-calorie food जा रहा है, वहाँ, salad high-calorie नहीं है, उसका chicken थोड़ा बहुत ठीक है, लेकिन जो fat-based जा रहा है, that is the problem, वहाँ पर आपकी calories जो requirement है, जो आपके अंदर metabolism slow है, उसके वज़े से आप पतले होना तो दूर की बाद है, उल्टे मोटे हो जाओगे, जूरू होंगे, और शर्बत शुरू होंगे, जूसेज शुरू होंगे, ठंडा जूस पिला दो, रू अवज़ा पिला दो, कोई मुझे शेक ही पिला दो, उसमें क्या होगा, उसमें शुरू होगी extra sugar, सारी sugar चालू होगी, लोग पिएंगे sugar वाले, गन्ये के जूस में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है आपको अपनी calories देखनी है, प्रॉब्लम है आपको अपने बिमारी potential obesity देखनी है, कि आप कितना calories खा रहे हो, simple sugar कितनी है, कितनी उसमें से आपको calories, मतला बहुत जादा sugar हो जाएगी, गन्ये का जूस भी, आप अगर कोई घर में आ आप cold coffee में sugar डल के पी रहे हो, फिर रस भी पी रहे हो, फिर शर्बत भी पी रहे हो, फिर cold, समझने है बात को, so इस चीज में big mistake हो जाती है, problem इसमें यह है कि आपको लगरी है प्यास, आपको पीना चाहिए, पानी, या आपको एक हादी बार आप पी सकते हो इन सब में से, fruit based juice, fruit based, या fruit खाओगे तो और भी बहतर है, थंडा करके chilled fruit खाओ, that is matter, वो बताओगा मैं क्या करना है उसका, इसके भी solutions, तो ये बहुत बड़ा factor है आपके वजन नहीं कम होने का, अगर आप इसमें पैदा, इसमें रही sugar को नहीं देखते हो, so इसका इसका क्या कर सकते हो, आ आप ऐसे चीजे लो, जो naturally sweet है, उनका आप smoothie बनाओ, उसका गुदा भी रहेगा उसमें, smoothie बनाओ, fruits की smoothie और वो खाई है, right, watermelon की, केले की, थंडे करके, थंडे करके smoothie बनाओ, उससे आपकी वो थंड़क, वो भी मीटे की, दही की आप लसी पीओ, without sugar या फिर sugar-free डालके, या कम शक्कर में, या कभी-कभी शक्कर में, एक बार पीओ, ऐसा नहीं कि बहुत जादा, so that is one idea, third big mistake, जो लोग करते है, ice cream शुरू हो जाती है, sundays शुरू हो जाते हैं, dress, यह सब में, यहाँ problem आती है, ras, malai, rabdi, यह सब ना, rabdi तो नहीं, ठंडी वाली जो होती है, because ठंड, लोग यसी चीजे शुरू कर देते है, that is also the big mistake here, जो आपको नहीं करना चाहिए, अगर आपको sweet dish खानी, अगर आपको यह खाना है, summer में भी, तो आप ध्यान में रखिए, frozen चीजे खालो, frozen yogurt खालो, योगर्ट में आती है, main yogurt यह वो मीठे वाला नहीं जो बाहर आता है, आप fruits को, fruits को freeze करके, fruits को दही में डालके, ऊपर से sprinkle sugar करके, थोड़ी सी फिर खाओ, फिर देखो मजा, उसमें क्या होगा, minimum sugar होगी, लेकिन आपको sweet dish का भी, fruits का भी, दही का भी लाब हो जाएगा, right, वोई चीज में थोड़ी सी honey डालके खालो, वो कर सकते हो, और make sure कि आप पूरे दिन में अपनी calories सही तरीके से count कर रहे हो, so यह हुए जो major major mistakes लोग करते हैं, summer में, right, अब आप बात करते हैं, summer के, मैं एक बार देखना हो, भी, चलो ठीक है, लाइव तो अभी को निया है, ठीक है, जो अब क्या खाएं, फिर खाने में क्या खाएं, number one चीज जो आपको खानी ज देख लो, dehydration क्या क्या हो जाता है, dehydration, heat exhaustion, heat stroke, heat emergencies, headache, भी, बहुत problem होती है, dehydration, प्यास लगने का इंतजार कर रहे हो, तो you are mistaken, गलती हो रही है, बहुत भारी, summer में, प्यास लगने का इंतजार मत करो, फिर फिर से बर्फ जैसा थंडा पानी तो नहीं, लेकिन थोड़ा थंड थंडा पानी मत पियो, थोड़ा थंडा पानी पियो, एकदम गरम पानी वो सब ज़रूरी नहीं है, आपको आदत है, अलग बात है, लेकिन पानी ज़रूरी है, main चीज पानी है, ठीक है, दूसरी चीज जो पानी कितना, कम से कम 3.7 लीटर मेल के लिए, साड़े पौने 4 ली दूसरी चीज जो आपको जरूरी है, वो है दही, योगर्ट, योगर्ट, योगर्ट is very important in summer, खाना है, बहुत अच्छी चीज है, अगर आपको सूट करता है, थंडा थोड़ा लोग, इसमें बहुत जरूरी है, थर्ड चीज आप ज्यादा ले सकते हो, टमाटर, टमाटर य बहुत अच्छे हैं, आपको सारे वाइटमिन C, वाइटमिन E, वाइटमिन बहुत अच्छे अंटी ऑक्षिदेंट्स हैं उसमें, टमाटर में भी इन में भी, तो यूशुड टेक सिट्रस फूरूट्स, एंटी ऑक्षिदेंट्स में बेरी फूरूट्स बहुत काम करेगी मैंगोज अच्छे हैं जी हां मैंगोज बहुत ज़्यादा गरम नहीं होते कोई चिंता वाली बात मत करिए मैंगोज खाईए नो प्रॉब्लम ठीक है और आशीज जी फंगल इंफेक्शन के बारे में वीडियो है आप कृपया वहां जाके देखिए इतनी बार मैसेज करने से नहीं आ जाएगा आंसर के उपर आ रहे हम अभी दो मिनट बाकी है ठीक है तो उसके बाद क्या खाना है बेरीज फ्रूट्स यह योगर्ट पानी और मैंगो और इसके अलावा जो समर में जरूरी है आपके मसाले घर में जो आप खाते हो जो ठंडे में चीज है इलाइची स जो ठंडी चीज होती है वो खाई यह वह बहुत अच्छी चीज है तो घर में अगर चाय पी रहे हो तो उसमें यह डाल लो ताकि चाय भी बेटर रहे था नहीं कि चाय बहुत ज्यादा गरम करे कौफी चाय कम करके इन को क्यों काफीन बहुत प्रॉब्लम करती है मेटाबल उससे आपकी बॉड़ी में मेटाबोलिजम बढ़ेगा तो एक साथ बहुत जादा खाना नहीं खाना है थोड़ा-थोड़ा करके खाईए ताकि आपकी बॉड़ी को मेटाबोलाइज करने में ताइम दीरे-दीरे करे अराम से मेटाबोलिजम स्लोली हो ऐसा नहीं कि बहुत समर में ठीक है दारू आरू पीतों हो कम पीजिए बेर बेर पीते हैं कम कर दीजिए वह बहुत जरूरी है समर में लेना जब तक मैं सवाल ढूंड रहा हूं आल राइट तो के यह आ गया गडबड पहला सवाल ढूंडने की कोशिश हो रही है अब हमारी ओके यहां पर तो मिली निरा ओके टॉप चैट ने लाइव चैट लाइव चैट में हम जा रहे हैं सवाल ढूंडने की कोशिश में पहला सवाल ढूंड रहे हैं किसने भेजा था पहला सवाल भेजा होगा चलो पहला सवाल भेजा होगा चलो पहला सवाल तो दिखी नहीं रहा इसमें कहा गया इसमें देख लेते हैं पहला पहला सवाल है सर क्या रोटी और दाल के साथ दाल को साथ खाएं तो क्या यह complete प्रोटीन हो गया बॉल्टी बिल्डिंग के रही है अब्वियसली complete protein होगा अब जी वाले पावर जी आपने हमारा complete protein incomplete protein वाला video नहीं देखा जो हमारे fitness and nutrition वाले चैनल पर है जाके वो video देखिए सारे फंडे क्लियर हो जाएंगे आपके hotel manager please tell me how can I stop habit of masturbation and watching porn it feels effective psychologist से मिलिए आपको counselling की जरूरत है there is no medicine for this there is no medicine for this there is no way for this unless and until you want to do it you can get help sir is there any test available to know your origin no 22 years sir during during workout in gym I sweat a lot so sir after my workout I used to recover from excess sweating okay I should what should I use to recover PANI you need PANI electrolytes that's it you can take ORS ले सकते हो अप लेक्ट्रोल ले सकते हो कोई नमक पानी का नमक शक्कर का गहोल ले सकते हो या कोई फुरूर जूस ले सकते हो स्मूदी ले सकते हो समें थोड़ा सा नमक दाल दो बास बढ़िया that's it nothing else needed right is there any test available हो गया यह अला एक दो इंचार सर लेग नी फ्रैक्चर हुआ था okay the operation हुआ वो steel वो steel क्या hardware लगवाया नी में one year हो गया अब जो steel hardware लगवाया वो maximum कितना time के बाद रिमूब करना जरूरी है ऐसा कुछ नहीं है कई कई अइसे चीज होती है जो रिमूब करने की जरूरत ही नहीं होती है यह अपके डाक्टर साहँआए और्थोड़े यौर्थोवी ड़ुक्तर सी जाके मिलू वो बताएंगे कि आपके केस द्लक्तर करने की जरूरत है यह नहीं है ऐसा वो जरूरी नहीं होता इपसलुटली यूचिज पड़ियन रुख फॉर हैवी वेट मैं जबी भी मेरे पास भी पेशेंट आते हैं चाहे नॉर्मल आदमी हो चाहे बिमार आदमी हो एक ही चीज है ऐसा बजन उठाओ जिससे आप नेगेटिव रेप स्लो करो नेगेटिव रेप मतलब चेस्ट में अगर स्लो नीचे लाओ तो नेगेटिव रेप दो चार सेकेंड का धीरी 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 नीचे लाके करो अगर वह वजन से आप बारा रेपिटिशन से ज्यादा मार रहे हैं तो ही वजन बढ़ाना यह नहीं कि पचास साथ किलो सो किलो 200 किलो उठा रहे हैं किसी भी चलिकी के एक्सराइज में नेगेटिव रेप स्लो करो कम अब कम वजन पर साधा ज्यादा एफेक्ट आएगा और को इंजिरी नहीं होगी और दूसरी फालतों के एकसेसरी मसल्स को इंवाल्व नहीं करोगे यस यू कन लिफट वीट आयम 24 यह लास्ट 4-5 मन्स से मेरे बॉड़ी पे छोटे-छोटे वाइट स्पॉट दिख रहे हैं रोज का एक दिन में दिन प्लीज डॉक्टर हेल्प मी तो कम आउट माइड दॉक्टर अड्वाइज मी इस इस नौट अ बिग इशू इस तो वियर्ड लुक्स वियर्ड सौरी यह चीज जोतिका जी हास तो बी सीन इसको एक डर्मेट लोजिस को दिखाओ एक नहीं सुनता दूसरे को दिखाओ वाइट स्पॉर्ट कैन बी इंफ बारी शुरू कर दो वाइटमिन B12 और विटामिन C, विटामिन E यह तो बिल्कुल शुरू कर दो बिना सोचे समझे उसके बाद रर्मेट लोजिस को दिखाओ कि कोई लोकल क्रीम लगानी की ज़रू था एंटी इंफिलमेटरी या नहीं Insulin resistance versus Insulin deficiency, in a patient has insulin resistance that is cell does not respond to insulin, then how glucose enter into cell without insulin? Is that some cell respond? ऐसा नहीं है, some cell don't respond is basically insulin resistance means the insulin is working slow, वोही काम करने के लिए ज़ादा insulin लगेगा, that means resistance, right? Insulin resistance is not, insulin is not working at all, okay? It means resistance, right? अगर आप एक चल रहे हो, मारलो एक गाड़ी चल रही है और जाम लग गया, जाम लगेगा तो resistance हो जाएगा, इसका मतलब यह नहीं कि आप घर पहुचो की नहीं कभी जिंदगी में, जाम लगने का मतलब मर नहीं गया हो, वैसी ही insulin में जाम लग गया, resistance हो गया, दीरे काम क करेगा, मर नहीं गया, insulin आपका, ठीक है, don't worry about it, self-response करते हैं, जाधा value लगती है, जाधा insulin लगेगा, वही effect लाने के लिए, और कुछ नहीं, testosterone test को fasting लगता है, जी हाँ, fasting करना चाहिए, 8 बजे सुबह खाली पेट, हाँ, डीपक, synthetic versus herbal vitamin difference, herbal vitamin की कोई चीज नहीं आती, herbal vitamin का मतलब होता है, fruits, herbal vitamins, fruits and vegetables, उसको लोग कूट के, उसमें डाल के दे देंगे, वो रहेगा, नहीं रहेगा, वो, उसके, उसकी क्या, कितने vitamin होंगे कितने बचेंगे, नहीं बचेंगे, कोई जिम में जारी नहीं, तो herbal vitamin नाम की दवा मत लेना, वो फालतों के पैसे वेस्ट है, इससे अच्छा, 10 रुपे की सबजी घरीदो, fruits खरीदो, 10 रुपे गया, एक टाइम पर तो 10 रुपे की खाऊंगे, चाहे, 50 रुपे किलो है, य रुतने में सस्ता पड़ जाएगा, सबजी आखाऊ दबा के, headache, dizziness and stretch in eyes, weakness, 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 weakness, a big point, dehydration, bottom line, आज हुआ, बौत लोगों का हुआ, तीन चाहर पेशेंट आज एक बाबची हमारे भी आया थे, most common reason, dizzy, पानी पीओ पानी, पानी भाई की डिनी फेलियर के लिए तो नेफिरोलोजिस को दिखाना पड़ेगा कारण दूना पड़ेगा इंफेक्शन तो नहीं है क्या कारण है किड्नी क्यों फेल हुई है चलो पेड़ सवाल ले रहा हूं उसके बाद नीचे जाईए अभी और सबसे नीचे में आप अपने सवाल लेके रेडी रहिए अपने सवाल तुरंद मत डालिए अभी जब मैं बुलूंगा तब डालना और सवाल डालेंगे उसमें आप लिखेंगे समर के डायेट के बारे में सवाल होना चाहिए तब जवाब आएगा सार इंटेस्टाइन स्वेलिंग से ब्रीधिंग इश्यू होते हैं नहीं भाई साब यह गलत है अगर कोई कह रहा है इंटेस्टाइन की स्वेलिंग से ब्रीधि तो थोड़ा सा सुझेगा इत्ता भी सूझ सकता कि इत्ता वड़ा हाथ हो गया मेरा हाथ मुड़ भी निरा अगर इंटेस्टाइन में सूजन अती हो गई कि पेट की जगा खतम हो गई पूरा भर गया पेट फूलता जा रहा है तो वह उपर छाती की डाइफराम को भी को वरना थोड़ी बहुत इंटेस्टाइन स्वेलिंग से सांस नहीं फूलता ठीक है थाइंक यू अकरम जी फॉर दा डोनेशन और अब हम बात कर रहे हैं लाइव चैट की अब हम जा रहे हैं सीधा-सीधा नीचे आपकी एज क्या है मेरी एज है आए मैं 1985 बॉन गिन लो 33 क सब्सक्राइब करना चाहते हैं या मिलना चाहते हैं बात करना चाहते हैं तो सिंपल नंबर है 7827570775 इस पे आप वाट्सेप करिए और वेट करिए आपको रिप्लाए आएगा और आपका हमसे बात हो जाएगा उसके लिए इस दीन मिलना है इस दिन आने का प्लान कर रहे है तो इस दिन मैं कहां अवेलेबल हूँ हूँ अवेलेबल नहीं वह जानकारी भी उसी वाटसेप पे मिल जाएगी वाटसेप आराम से काम करता है इसलिए हमने वाटसेप पे यह सिलसिला और यह सर्विस देनी शुरू कर दी है राइट तो समर डायट और फुटबॉल प्लेयर वाई ऐसा नहीं है एक्सरसाइज करने वाले बहुत जादा करने वाले सब के लिए एक ही बात है फुटबॉल प्लेयर बहुत जादा वर्काउट करते हैं दौरते भागते हैं तो उनको ध्यान में रखना है कि दूरिंग आफ्टर एक्सराइज ज़रूरी है ठीक है विकॉस यूर यूजिए लॉट ऑप्लेयर और धूप में खेल रहे हैं तो बहुत जरूरी है फिर तो अती जरूरी है सर आपकी एज के बता तो दिया रावल जी अल्राइट नैचरली कितनी मसल मास गेन हो सकता है विडाउट जो पानी पाच्छे किलो फैट और छे किलो मसल अइसा होता है छे महिने में डिपेंड करेगा आप सही तरीके से एक्साइज कर रहे हो की निए अगर आप कटिंग वाली प्रॉपर लीन मसल गेन कर रहे हो तो छे किलो तक आपका यानि एक किलो पर मन्त स्टार्टिंग में यह होता है हिसाब किताब मसल क्रिश क्लिकोस पॉडर इस ब्रैयठर फुर सन्म को से ZYाधा contracting से जाधा इलेक्ट लेक्ट्रोलइटस लेघ टीटहकर चल जाएगा उसके जगँ ऊर्एट्रम तो मेरे हिसाब से ORS या उसके जगा इलेक्टरॉल इस मच बेटर देन सिर्फ प्लेन ग्लुकोस और बच्चों के लिए या ऐसे लोग जो दौड रहे हैं उनके लिए ग्लुकोस भी चलेगा दौड़ेगा पीड सवाल के लिए ऐसी चिंता ना करें मैंने नंबर बताया है उस नंबर पे वाटसैप करें वाटसैप करिये वेट करिए आपको एक ही दिन में सवाल में जवाब आजाएगा सुपर चैट देख रहा हूँ, सुपर चैट आया है एक खादा आल राइट, थैंक्यू गनेश प्रकाद प्रसाद जी ने सुपर चैट में डोनेशन किया है समर डायेट, फुटबॉल हो गए समर, डेफिसेट में नहीं करना है आपको अगर पर्फॉर्मन्स बढ़ाना है, तो आपको सर्प्लस मी रखना है अब यह बात याद रखिएं समर में ये पॉइंट बताने का उद्देश यह है कि सर्प्लस भी एक लेवल में हो सर्प्लस पांसो कैलरीज का हो पर डे यह नहीं कि आप इतनी शक्कर खा रहे हो कि देड़ हजार कैलरी सर्प्लस हजार कैलरी सर्प्लस में हो रही है बहुत जादा हो जाएगा फिर आपका परफॉर्मस बढ़ना तो दूर की बात है मोटापा आने शुरू हो जाएगा अनियन हेल्पस इन समर तो गेट रीड अफ हीट गुड कोश्चन आई हाब तो लोक इन्टो देस पर यह सच है आज तक मतलब लोग कहते हैं कि हमारे भी घरवाले कहते हैं भार जा रहे हो तो अनियन साथ में रख लो यह आपकी बॉड़ी से हीट ले लेगा यह साइन्टिफिकली होता है कि नहीं होता है यह अभी तक मैंने भी नहीं सुचा अच्छा सवाल है इसको मैं रिसर्च करूँगा इस पर वीडियो बनाएंगे शॉट अच्छा हो आप बस अच्छा आपने बहुत कुछ अच्छा किया है मेरी लाइफ में तैंक यो सो मच सीमा जी तैंक यू यह जानके अच्छा लगता है कि कि यह कुछ किया बस ये चीज आ है इसलिए आ जाते है आपके पास अल र्राइट ये प्राब्लम नहीं है एक बार में भूख सारे अंडे समर में खाओगे तो गर्मी हो सकती है विकॉस अंडे में ज़्यादा प्रूटीन और ऐट्स है अलोगी बात कर रहा हम अगर पूरे अंडे खाओगे तो उसको डिवाइड कर दो बस सुबह ठोड़े दुपहर थोडぇ शाम थोड़े रात थोड़े बारा खाने बारा खाऊ कोई दिकत नहीं rape यह जगा इसको याद रखो इसमें क्या करना है प्रोटीन एक टाइम पे 25 ग्राम रख लो उससे जाधा नहीं अब बोलो कि 25 ग्राम तो भाही इसमें भी जाता एक वाइट में बिल्कुल खा सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें काइदे से तो चार-पाच अंडे एक साथ खालो बस चार-पाच खालो बारा-बारा मत खाओ थोड़ा बहुत दूसरा प्रोटीन डाल दो और याद रखो प्रोटीन एब्जॉप्शन प्रोटीन अवेलेबिलिटी मसल में तब लगेगी जब आप प्रोटीन मिक्स करोगे जितना वेराइटी ऑफ प्रोटीन खाओगे उतना बहतर है कोई डाउट नहीं समर की बेस्ट पहले एक दस मिनिट के वीडियो तो देखो भाई साब यह प्रॉब्लम पता है क्या है आज की डेट म 보여ball नहीं है कि जिन्देकी जिंदे बल् extraordin समझें क्या नहीं खाना एं कितना क्या खाना है क्या और किसको ज़्यादा घा सकते हैं यह दाएक पिर के निया स temple काप फिरनियो से लग्तना है अगर दोगे तो कोई भी सवाल पुछो गयार सिमरन जी ऐसे धोके बाजी नहीं जा रहा आइम आपको दूसरा कारण हो सकता है में भी डाइग्नोसिस इस केस में एंटी स्पेशलिस को दिखाओ अब ओमेगा-3 के लिए बेस्ट सप्लिमेंट है जिस भी सप्लिमेंट में सिर्फ EPA और DHA हो एक ऐसी मेडिसिन का नाम मैं बता देता हूं मैगा-3 की आती है कोई में को नहीं पता एक यह कई मिलेंगे जिसमें आगवाले ज्यादा होगा लिए ज्यादा नहीं है मतलब जादा खाने में अगर आप पैसे दे रहे हो इतने जारा कैप्सूल के तो अच्छी चीढ लो वारना फिश फालो वह एक ही बात है है कि नहीं यह पॉइंट पॉइंट यह है फिश ले सकते हो समर में बट एक्चिली अगर बहुत बेनिफिट चाहिए तो EP और DHA वाला ओमेगा 3 ले लो फिश ओयल सप्लिमेंट से उतना यह थोड़ा सा ज्यादा रेट होगा लेकिन एफेक्ट दो-दस गुना ज्यादा होगा इसके बारे में मैंने फैट वाले वीडियो में अभी बना बताया था अपने फिट्नेस और एक्सराइज वाले चैनल में फिट्नेस और न्यूट्रिशन जाके देखो समझेगा आपको क्यों कैसे को इसका कन्वर्शन लेस देन 5 परसेंट है इपीए में 5 परसेंट है डिए नहीं होता समरण जी 25 बार लिखोगे मैं नहीं जवाब दोगा गलत बात का गलत नहीं होगा हाँ मच वाटर शुट्वी ड्रिंग आइडिली तुस्टे हाइडरेटेड यू शुट्रिंग 3-4 लीटर्स अवाटर इन समर्स एवरी 3-4 आवर्स आपने पानी पीना है रिमें तुस्टे में यू दो खाना का बहुत मुष्किला है यू और राइड वाट गन्दा टेस्ट है इफ यू दोग एड यू जो सोरसे ज़ू इसको मिक्स करो ठोड़ा सा डिवाइड कर लो चलो दो बार खालो दस वह दस शाम खालो ऐसा नहीं कि चारी खाना पांची खाना है और बाकी चीज़े डालो अपना प्रोटीन कम्प्लीट गान ठीक है 25 ग्राम 30 ग्राम एक बार में खाना है बाकी भी बहुत चीज़े दुनिया में खाने वाली आपने ब्लड इन स्टूल पर वीडियो तो बनाया नहीं मुझे थोड़ा सा एक्स्प्लेन कर दो ब्लड इन स्टूल के लिए आप पाइल्स का वीडियो देखो अलसरेटिव कोलाइटिस का वीडियो देखो इरिटेबल बावल इन इरिटेबल नहीं इंफ्लामेटरी बावल Crons disease का वीडियो देखो ये तीन वीडियो देखिए और Fischer का वीडियो देखिए ये चार कारन होते हैं Blood in stool के main most common देखिए Sir, सोया chunks खा सकते हैं क्या safe है? बिल्कुल safe है जनाब मैं खाता हूँ जोरदार खाता हूँ 100 gram तक रोज खा सकते हो थंड़ा पाणी मी पीने से वह वैट वहत बढ़ता है कि यह बात हुए पानी में अधार नहींत प्रोफ नहीं बढ़ता फन्दा गरंत है अधिए और कम भी नहीं होता अधि Sat उमेगा-3 के लिए बता चुका हूं पाणी पानी पानी में सेक्स करने में सही है किहीं fist कि यहां जवाल उना पाणी भी सेक्स करोगे ना तो प्राफ़लर हो जाएगी एक्चिली क्या होगा कि द्यूरिंग सेक्स दा जो लुब्रिकेस्टिंग फ्लुईड निकलता है वजाइना से भी पैनिस से भी वो दूलता जाएगा तो लुब्रिकेशन खतम हो जाएगा जब पानी में हो तब तक तो चलेगा लेकिन बीच में हो सकता है कि रगडन से आपको वहां पर इरिटेशन दर्द होना शुरू हो क्योंकि वह पानी फिर वेजाइना में भी जाएगा वह पानी से फिर पोस्ट क्योंकि क्लोरीन भी हो सकता है आप सुविंग कुरूर में हो इरिट वाटसाइब के रिंक देगे आपको पेटिय। पाल से गूगल प्ले से अकाउंट ट्रांसफर से और और भी कुछ होगा और यूपीए से भीजूपी आइए से 5 आपके पास आप वाटसाइब पर मैसेज करिए उस पर उस पर आपको लिंक आएगा बताए जाएगा आपको यह यह रेट्स है उसके इसाप से चूस करिए पे करिए कर्वाई जाएगी क्या कोई ऐसा चश्मा ज़िए बहुत प्राबलम होता है पानी फूर पीना है ऑगर बहुत जड़ा इस नॉरमल झाही nichts की धन में जाद होती गर्मी में पसीना निकलता है तो याद रखे गर्मी में आपको अलॉड़ाबेस्ट मोस्टराइजर लगाना है अगर आपकी oily skin है तो अगर बहुत जादा dry skin है तो कोई भी moisturizer लगा सकते है डिपनिर वन डाइट मौसम का temperature बढ़ता है तो palpitation बढ़ जाता है बिलकुल बढ़ता है विकास गर्मी होगी तो आपकी body धड़कन dehydration आपकी body करेगी भाई साब क्या हो रहा है फिटेशन हो सकता चक कर असक्ते vertigo हो सकता है यह जाकर देखो आप हमारे अभी लास्ट वीडियो उसी बनाई हीट इल्नेस हीट इलनेस देखो जाके क्या है कैसे होता है क्याल्शयम और विटामिन दी लेने से विटामिन वीटल कैसे फूरा हो जाएगा? तो वो भी दिक्कत होती है, again, same problems, right, बाकी मैं in digestion पर वीडियो बना चुका हूँ, gastritis पर वीडियो आने वाला है, बहुत सारे वीडियो आएंगे, don't worry, सबको देखिए, और बाकी नीचे digestive health की पूरी series है, उसको follow करिए, मज़ा आजाएगा आपको सुनके, right, क्या कोई ऐसा चस पूर होती है, लेकिन ये white light में mix होती है, blue light के आप सामने बैठे हो, तो वो अलग बात है, BP में glucose लिया जा सकता है, क्या, बिल्कुल ले सकते है, कोई problem निए, glucose का BP से जाधा लेना देना नहीं है, thyroid और diabetes में dry screen करे, कैसे glow करे, thyroid है, diabetes है, thyroid अगर आपने जाधा दवा ले ली त होती है, और राइट, ठीक है दोस्तो, इस बिन कॉइट रम टाइम, ठोड़े बहुत सवालों के जबाब हुए, जाधा नहीं मिला, calcium और vitamin D, क्या, दो, summer question, sir, आपकी summer में कितनी age है, कितनी बार बुझे बताये, तुम सुनने ही रहे थे, कहां है तुम्हारा ध्यान, I am a professional boxer, मेरे shoulder bankart lesion की surgery हुई है, 15 दिन पहले तो मैं जल्दी recover, कैसे करूँ, shoulder surgery, calcium, vitamin D, supplement, rest, RICE, rest, ice, compression, elevation, गनेज जी आपने payment कर दिया है, आप वेट करिएगा, कौन से में payment किया है, चाहिए, लाइव पेमेंट किया है, सुपर चैट में किया है, गनेज जी सुपर पैट में payment किया है, तो सवाल भी तो पूछो, वहाँ सुपर चैट में पूछो, ये नहीं, आपका क्वेश्चन वहीं सुपर चैट में पूछना है, ये थोड़ा सा आप लोग कन्फूजन है, देखिए, इसमें न, ये देखो, इतने सारे सवाल है, अब मैं इसमें गनेज जी को कैशे ढूणू, बहुत मुश्किल है, ठीक है, गनेज जी दिखेंगे तो और में को दिख भी रहे हैं तो उसमें ये यारा, यू आप नॉट रांसर माइक वॉश्चन, इसकी जगा अपना सवाल बार लिखो, इसमें मुझे कैसे पता चलेगा आपने पे किया गी नहीं, जहां पे करते हो, जहां पेमेंट करते हो, वहां पर ही आपने सवाल पूछन जहां है पता नहीं, जोगों को पता नहीं चलता है कि क्या इसाब कीताब इसमें जैसे करते हो उत्माई पूछ knowledge by can अभी तो आयं था यह अधे हैं मत जैसे यह दिर पन सब्सक्राइब का इसमें पता निक वा कई नहीं सब्सक्राइब और इसमें सवाल ही पूछा है पेरी अगर पूखना पूछना है अगर वैसे आपको सवाल पूछना थो उसमें इसमें इसमें कैसे हो गुभी कलने के लिए फैट लॉस हाले वीडियो देखेंथ समर में मैं सुब्र मत खाना पर ध्यान दो और सबजियां दबा के खाओ फिश ओयल लेने का कोई टाइम नहीं होता खाने के साथ खाईए वह मैटर करता है डेली आपके डायेट में कुछ होना चाहिए बस उसका टाइम कुछ नहीं होता है ऑल राइट गनेजी फिर भी मैं आपके लिए एक बार राउंड मार रहा हूं नीचे से उपर अगर आपका सवाल दिग गया तो एक बार एक काम करो सबसे नीचे जाओ और सवाल डालो अच्छा गनेजी डिस्पाइट ऑफ ड्रिंकिंग हेवी वाटर लेस्यूरीनेशन किड्नी प्रॉब्लम हो सकती है किड्नी फंक्शन ये टेस्ट कराओ इजी एफ पार मतलब ग्लोमरूलर फिल्ट्रेशन रेट मतलब आपकी किड्नी एक मिनिट में कितना यूरीन बना रही है उससे पता चलेगा आपकी किड्नी में पिशाब बनाने की प्रॉब्लम है या उसके साथ ये भी हो सकती है कि ज़्यादा पानी पी रहे हो लेकिन डि किड्नी फंक्शन एच भी एवन सी थायरोड फंक्शन सी बीसी एसर यह सब टेस्ट कर आओ नहीं अगर समझ आया तो फिर से रिवाइंड करके देख लेना फिर भी नहीं समय जाया तो मुझे वाट्सप कंसल्टेशन कर लेना वाट्सप कंसल्टेशन का नंबर बता चुका 707 75 707 75 वहत मुश्किल साही 500 700 75 ओके विटामिन सी सब्लीमेंट लेने से किड्नी स्टोन हो सकते है क्या कताई भी नहीं कंताई भी नहीं बलकि बहुत अच्छे विटामिन D सब्लीमेंट ुटामिन सी सप्लिमेंट विटामिन सी के एस्कॉर्बिक एसेट की गोली आती है मात्र 11 रुपय का पूरा डबा आ जाएगा जेनरिक फार्मसी से जाके ले लो दो दो गोली सुबे दूपय शाम भी खाऊगे तो कोई दिक्कत नहीं है बढ़िया अंटी ऑक्सिदेंट है जोरदार इडिकेशन करना है भीया अचा वो फ्रूट के उपर लगे हुए पैस्टीसाइड और वो अच्छे से दो के खाऊ और कुछ नहीं कर सकते हो अच्छे से गरम पानी में दो के खाऊ हाँ आप उसमें चाहो तो एक्चुली क्या है बेकिंग सोडा डाल सकते हो एलकलाइन अतना नॉर्मल वाटर जाना चाहिए नॉर्मल वाटर जाये तो अपने आप वो डेटॉक्सिफाय हो जाते हैं डोंट वरी अबाउट ठीक है दोस्तों चलिए थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग मैंने कहा था मैं दो बार लाइव आउंगा आज लेकिन लग नहीं रहा मरेक यह सो मच पर वाचिंग talking